हेलो एस्पिरेंट, देखिए बेसिक शिक्षा अधिकारी के पद पर जो नियुक्ति होती है वह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो परीक्षा कराया जाता है, यानी कि यूपीपीसीएस का, उसी के माध्यम से आप बेसिक शिक्षा अधिकारी बनते हैं बीएसए। ठीक है, तो अब बीएसए के संबंध में और यही बीएसए जो है कि प्रमोट होके डीआईओएस बनते हैं तथा समकक्ष पद पर इनकी पदोन्नति होती है। उसी के संबंध में जो है कि आज एक न्यूज़ था, आइए उसी को देखते हैं। तो अब अनुभवी और प्रशिक्षित अधिकारी ही बनेंगे बीएसए, क्योंकि आ, होता क्या था, उत्तर प्रदेश शैक्षिक सामान्य शिक्षा संवर्ग सेवा समूह ख के बीएसए सह जिला विद्यालय निरीक्षक व उनके समकक्षीय राजकीय इंटर कॉलेज प्रधानाचार्य व वरिष्ठ प्रवक्ता के वर्तमान में चौदह सौ उनचास पद जो है कि सृजित हैं। ठीक है, और इन पदों पर जो है कि बीएसए के बाद इन्हीं अधिकारियों की डीआईओएस या समकक्ष पद पर पदोन्नति होती है। अब शासन के अनुसार समूह ख के उक्त पद अंतःस्थानांतरणीय होने के कारण अक्सर बीएसए के पद अनुभवहीन अधिकारियों की तैनाती हो जाती थी, यानी कि जो बीएसए बनते थे उनको अनुभव और प्रशिक्षण की कमी होती थी। इस इसके कारण जो है कि इससे मुकदमेबाजी समेत अनेक समस्याएं आती हैं और बड़े पैमाने पर डीआईओएस व समकक्षीय पद खाली रह जाते थे। ठीक है, तो इन्हीं की ट्रेनिंग के लिए एक समिति बनाई गई है। ठीक है, पाँच सदस्यों की समिति, उसी के संबंध में जो है कि आज न्यूज़ में आया था। और ये जो है कि इन्होंने कल ही कार्यालय ज्ञापन ज्ञापन जो है कि निकाल दिया था उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा। ठीक है, तो चौदह सौ उनचास पद जो है कि सृजित हैं और पाँच सदस्यों की समिति बनी है, यानी कि अब इनको जो है कि अच्छे से ट्रेनिंग दी जाएगी और फिर उसके बाद जो है कि डी आई ओ एस के पद पर इनको जो है कि पदोन्नति मिलेगी और बेसिक शिक्षा अधिकारी के पद पर। ठीक है।